Assalamu alaikum and welcome back to the course आज हम बात करेंगे कि as an influencer आपको किस तरह के brand के साथ काम करना चाहिए चाहे वो collaboration हो, paid partnership हो, affiliate marketing हो, जो भी हो और किस तरह के brands के साथ आपको अपने आपको associate करना चाहिए वैसे ये एक बहुत ऐसी चीज है जो आपके अपने काम पर depend करती है कि आप किस तरह के influencer है और जाहिर है आप जिस तरह के influencer है आपको उसी तरह के similar brand के साथ, मिलते जुलते brand के साथ काम करना चाहिए एक दो चीज़ जो बड़ी important है वो ये है कि जब आप किसी के साथ काम करते हैं तो अगर वो एक छोटा business है, छोटा brand है, कोई छोटा मोटा page है जो अभी खुड develop कर रहा है और शुरू में हो सकता है कि आपको काम करने का मौका भी ऐसे brands के साथ मिलें तो आपको चाहिए कि अपनी end पे हमेशा पहले थोड़ी सी research करें आपको कोई reach out करता है काम करने के लिए आपके साथ तो आप उनके उपर research करें कि exactly वो क्या-क्या बेचते हैं, क्या-क्या करते हैं उनकी price range क्या है, किस तरह की चीज़े वो बेचते हैं उनकी अपनी promotions किस तरह की होती है, उनके brand reviews क्या है कहीं वो कोई scam तो नहीं है, कोई problem तो नहीं है, अपने end पे research जरूर किया करें यह आपका पहला step है, यह बहुत important step है दूसरा यह, कि जब भी आप किसी brand के साथ काम करने लगें तो understand करें कि उनके goals क्या है इस campaign के साथ या इस collaboration के साथ, इस partnership के साथ और आपके goals क्या है इस partnership के साथ, ठीक है वो आपको क्या offer कर रहे हैं, वो justify करता है वो चीज़ जो आप से वो मांग रहे हैं और जो आपको दे रहे हैं, is it justified उस चीज़ को वे करें, कि आपको के सेरिया में क्या फाइदा हो रहा है जैसे मैं आपको example देती हूँ, मैंने शुरू में मुझे एक काफी बड़े brand ने approach किया था और उस वक मेरी अच्छी खासी following हो चुकी थी और मेरा काफी successful जा रहा था ब्लॉग तो उन्होंने मुझे कहा कि हम आपको आपने हमारे लिए यह यह करना है बहुत सारी चीज़ें थी और हम आपको कराची बुल्वाएंगे और कराची में यह सब होगा, that means कि मेरे कोई 3-4 दिन महां 3 निन कराची में लगने थे जहां पर मैंने constantly non-stop shoot वगरा करना था और फिर फिर वो campaign roll out होनी थी उन्होंने मुझे return क्या offer किया कि हाँ आपका जो यह सारी campaign है यह हमारे सारे official pages पे चलेगी क्योंकि वो brand बहुत बड़ा था तो उनकी समझ में यह था कि मुझे वो exposure चाहिए मेरा यही goal है कि क्योंकि मेरी शकल उनकी brand पे चल पड़ेगी तो मुझे इससे फाइदा होगा जब कि मुझे उससे फाइदा नहीं हो रहा क्योंकि मैं अपनी growth organically खुद से कर लेती हूँ वो एक चीज है जिसके मुझे किसी brand की उस तरह help की उस point पर जुरूरत नहीं थी तो यह एक ऐसी partnership मुझे offer करे थे जिसे मुझे कोई फाइदा नहीं हो रहा था मुझे ऐसी partnership जिसमें मेरा इतना time इतनी महनत और इतनी energy लग रही थी उसमें justified नहीं था कि आप एक दिन बस मेरी एक post डाल दें जो शायद कुछ देख लें क्योंकि brands को उस तरह लोग उनके facebook pages को इतना seriously नहीं लेते उन्होंने मूड के देखना भी नहीं है कि ये ad में कौन है बस ad में कोई लड़की है तो मुझे उससे कोई फाइदा नहीं होना था जिस वज़े से मैंने वो offer reject कर दी कि मुझे इस effort के लिए पैसे मिलने चाहिए especially क्योंकि वो अगर brand इतना बड़ा है तो वो उनकी affordability में आता है तो इस तरह की चीज़ों को judge करना कि आपके goals क्या है और उनके goals क्या है और जो फाइदा दोनों को इस चीज़ से होना चाहिए वो एक fair और justified हो जब आप किसी brand के साथ काम करते हैं तो आपने ये decide करना है कि ये value based partnership होगी या monetary partnership होगी commercial partnership होगी तो आप ऐसे ही brands के साथ काम करें जिनके साथ आपके goals align होते हैं फिर एक important चीज़ ये है कि आप cross check कर सकते हैं अगर specially value based आप को फाइदा हो रहा है तो आपको ये cross check करना ज़रूरी है कि अगर आप ऐसी partnership कर रहे हैं जिनसे आपको बस exposure मिल रहा है जैसे कि मुझे इस offer में था तो उनकी following क्या है क्या उनके जो followers है जो उनकी audience है वो ही है जो आप में interest भी रखेगी जो आपको follow करना भी चाहेगी genuinely अगर उनकी audience है following ऐसी demographic है जो आपकी demographic से नहीं match करती जिनको आप में interest नहीं होगा तो फाइदा नहीं है उनके साथ काम करने का ठीक है तो ये एक important चीज़ है वैसे भी वैसे भी अगर value based ना भी हो तो आपको technically उनकी brands के साथ काम करना चाहिए जिनकी और जिनकी और आपकी चाहेए आपको उसके लिए पैसे मिल रहे हो जिनकी और आपकी demographic similar हो otherwise sense नहीं बनती अगर आपकी demographic similar नहीं है आपकी following एक जैसी नहीं है तो sense नहीं बनती कैसे brand के साथ काम करने की जिसके साथ ना आप connect कर सकते हैं ना आपकी audience connect कर सकते हैं फिर होती है brand values brand values एक ऐसी चीज़ है यह होता है कि आपकी as a person आपकी क्या values है और उनकी and as a brand brand क्या values है ठीक है हो सकता है वो match ना करें वो similar ना हो तो किसी ऐसे brand के साथ काम करने की जूरत नहीं मैं यहाँ पर specially कहना चाहती हूँ कि आप Instagram पर वैसे कुछ और appear नहीं हो सकते और किसी brand के साथ काम कर से वे कुछ और appear नहीं हो सकते तो जहां आपकी values जो भी sponsorships हो collaborations हो उससे आपकी audience को कोई ना कोई फाइदा जरूर होना चाहिए ठीक है अगर वो की campaign है या जो भी है उस campaign की theme से उनको कोई फाइदा हो रहा है आपने मेंशे यह सोचना है कि ठीक है मुझे तो यह फाइदा हो रहा है in the form of money या exposure या gifts या जो भी किसी form में आपको फाइदा हो रहा है लेकिन मेरी audience को किस form में फाइदा होता है इसके बारे में पता करके तो कोशिश करनी चाहिए कि अगर वो कोई बहुत mainstream brand है जिसका सब को बता है जैसर टपाल है ठीक है तो उससे आपकी audience को शायद ये फाइदा नहीं होगा कि उनको टपाल के बारे में बता चलेगा लेकिन क्या पता टपाल की कोई ऐसी theme हो या ऐसी कोई campaign हो जो कि बहुत अच्छी है जिसमें कोई meaning है जैसे for example Ariel के बारे में सब को पता है उसकी मैंने एक latest campaign अभी ये की थी कि के वो बात कर लेते है equal partnership के बारे में in marriages वो एक ऐसी brand वो एक ऐसी value है जो मेरे दिल से भी बहुत close है जो apparently Ariel की भी एक important brand value है match करता है ठीक है और मुझे पता है कि एक ऐसा message मुझे Ariel के through देने को मिल रहा है जिससे मेरी audience को फाइदा है समझे आप मेरी बात तो ये एक ऐसी चीज है जो कि फिर मैं एक ऐसी campaign है जो मैं लूँगी से मुझे पता है कि लोगों को भी फाइदा है मुझे भी फाइदा है ब्राइंट को भी फाइदा है और मेरी values भी इनके साथ align होती है अब एक बहुत important चीज जो मैं आपको यहां पर बताना चाती हूँ वो यह है कि शुरू में ना क्योंकि यह beginners के लिए mostly course है I know आपकी पहली दो offers आएंगी और partnerships आएंगी और आपको बहुत excitement होगी और आपका दिल चाहेगा कि बस अच्छा अगर मुझे पैसे offer हो रहे है तो मैं एक दम से चड़के ले लूँ जो कि आपको होंगे क्योंकि अब इंडस्ट्री ऐसी है कि आप इसमें step in करेंगे आपने थोड़ी सी मेनत करनी है और आपको partnerships आना शुरू हो जाएंगी and instantly money making opportunities आपके पास आएंगी लेकिन long term sustainable income के लिए ताकि आपके पास opportunities आती रहें आपको अपनी creative freedom पर compromise नहीं करना जहांपर कोई brand आप से आपकी creative freedom लेता है यानि आपके बनाने का तरीका आपका content बनाने का style वो अगर आपसे change करवाते हैं तो आपको कोशिश करनी चाहिए आप उनके साथ ना काम करें और mostly होता है कि जब आपको पैसे offer होते हैं especially जब आप छोटे से influencer होते हैं तब आपको creative freedom उन्हें ही देते हैं प्योंकि वो एक होता है कि हम आपको पैसे दे रहे हैं तो इसको बिल्कुल ऐसे करें लेकिन ऐसे नहीं होता इसलिए अपनी style of work को इतना authentic बनाएं अपने style of work को इतना पका करें कि आप से कोई आपका creative freedom ना चीन सके ठीक है तो शुरू में अगर आपको थोड़े से पैसे give up करने पढ़ें for a bigger picture तो वो मेरी advice है कि वो आप करें क्योंकि in the long term जब आपका आपसे creative freedom नहीं चीना जाएगा और आप बड़े-बड़े brands के साथ करेंगे तो ना आपको चाहे कोई brand जितने मर्जी पैसे दे वो आपसे आपका creative freedom नहीं चीनेगा क्योंकि उन्हें पता है कि आपका ये style है आप ऐसे ही करते हैं आपकी audience को पसंद भी ऐसे ही आता है और वो आपको creative freedom भी देंगे और वो आपको आपके काम के लिए पैसे भी देंगे जितना आप truly deserve करते हैं ठीक है तो शुरू में especially अपने आपको compromise मत करें negotiate करें बात करके देखें बहुत सारे आप क्योंके industry इतनी बढ़ गई है लोग understand करते है creative freedom को ठीक है मतलब आप इस तरह कर सकते हैं कि आप को अगर if somebody is willing to pay you तो आप कह सकते हैं कि ठीक है मैं इसका 75% ले लूँगा 50% ले लूँगा लेकिन मुझे मेरा creative freedom practice करने दीजिए तो fair रखिए आपने अपने साथ भी fair होना है और लालच में आके ऐसे नहीं करना क्यूंके for sure इस industry में you will get to make money आपको थोड़ी सी सबर दिखानी होगी और अपने आप के साथ genuine होना पड़ेगा और अपने creative style के साथ भी genuine होना पड़ेगा तो यह कुछ चीज़े हैं जो आपको सोचनी चाहिए जब आप किसी भी brand के साथ partner करते हैं collaborate करते हैं तो थोड़ा सोच समझ के करें जितना आप सोच समझ के यह करेंगे जितना आप smartly यह करेंगे उतना ही आप इसमें से revenue generate कर सकते हैं क्यूंके otherwise वो एक वाली यह वाली चीज़ है कि आपको offers आने शुरू हुए आपको पैसे आने शुरू हुए आपने उसको इतना कर लिया कि literally ना आपका creative freedom रहा ना आपकी creativity रही और आपका blog ऐसे उपर चड़के ऐसे नीच जाएगा तो growth को मेशा sustainable रखें consistent रखें ठीक है और आगे की सोचें अगर आपने इसके अंदर इसको एक full time career बनाना है और इससे सही तरीके से इस industry में का एक हिस्सा बनना है और इससे आपने कुछ पैसे बनाने हैं अपने लिए ताकि आप एक sustainable life गुजार सकें ठीक है नेक्स्ट वीडियो हमारी लास्ट वीडियो है जिसमें हम बात करेंगे negotiations और contracts के बारे में brands के साथ बहुत चोटी सी वीडियो है नेक्स्ट ताइम उसमें मिलते हैं अल्ला हाफिस